जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग? आज हम B.Sc थर्ड ईयर का चैप्टर हमारा चल रहा है Mechanics का Particle Dynamics। इसमें हम आज जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है Banking of Roads। तो चलें अपने लेक्चर को बढ़ाते हैं। जी इस वक्त स्क्रीन पर आपको टॉपिक नज़र आ रहा है जो आज हमने पढ़ना है, और इस टॉपिक का नाम है Banking of Roads या banked कर्व। इसका मतलब क्या है और इसका फ़ायदा क्या है, ये हमने आज के लेक्चर में देखना है। मैं यहाँ डायग्राम्स बनाता हूँ दो, उनसे आपको समझ आ जाएगी कि Banking of Road से क्या मुराद है। फ़र्ज़ करें कि एक सर्कुलर ट्रैक है हमारे पास, रोड का एक सर्कुलर ट्रैक ये। अब ये जो सर्कुलर ट्रैक आपको नज़र आ रहा है ये लेवल रोड है। लेवल रोड से मुराद है कि अगर हम गाड़ी के अंदर बैठे हुए उस रोड के ऊपर से गुजरेंगे तो हमारी गाड़ी का जो लेवल है वो सीधा रहेगा, किसी साइड से भी गाड़ी ऊंची और किसी दूसरी साइड से नीची नहीं होगी क्योंकि वो रोड लेवल पर है। ये रोड है लेवल रोड, लेवल रोड। दूसरी रोड जो हमने पढ़नी है वो है banked कर्व या banked road. Banked कर्व का मतलब ये है कि रोड को गाड़ियों की सेफ्टी के लिए इस गर्ज से कि गाड़ियां इस कर्व ट्रैक के ऊपर से गुजरते हुए स्लिप ना हो जाएं, इस पर्पस के लिए रोड को एक साइड से थोड़ा ऊंचा बनाया जाता है। जैसे ये मैंने कोशिश की है कि आपको मैं शो करूं कि रोड इस तरफ से ऊंचा है। जो सर्कुलर ट्रैक का आउटर एज होता है उस तरफ से रोड को ऊंचा कर दिया जाता है और जो इनर साइड है उस तरफ से रोड को नीचा रखा जाता है। ये आउटर साइड है, यहाँ से रोड ऊंचा है, ये सर्कल का इनर साइड है और यहाँ से रोड नीचे है। यानी अगर मैं कंप्लीट डायग्राम बनाऊं तो कुछ इस तरह की डायग्राम बन रही है। ये देखें रोड इस तरह से एक तरफ से नीचे है और दूसरी तरफ से ऊंचा है।
यहाँ हमारी वैसे लेवल रोड्स पर भी ऐसी कुछ बसेस चलती हैं, आप सबको पता होगा राजा बसेस चलती हैं, वो चल ही ऐसे रही होती हैं, एक तरफ से नीचे और एक तरफ से ऊंची। वो लेवल रोड पे भी ऐसे ही चलती हैं। तो वो तो बड़ी ख़तरनाक तरीन बसें हैं, उन पे तो बैठते हुए भी डर लगता है। ये वही बसेस हैं जिनका मैं जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, ये वही बसेस हैं जो जिनकी खिड़की जो है ना वो नीचे से ऊपर तक खुलती है सीधा, और उनकी खिड़की से पूरा बंदा बाहर आ सकता है। बहरहाल बात हो रही थी लेवल रोड की और Banked कर्व की। लेवल रोड क्या है? जिसका लेवल बिल्कुल ज़मीन के साथ होता है दोनों तरफ से। लेकिन Banked कर्व क्या है कि जिस रोड को एक एज से ऊंचा और दूसरे एज से नीचा रखा जाता है ताकि सर्कुलर पाथ पे चलते हुए गाड़ी ज़्यादा स्पीड होने की वजह से सर्कल से बाहर ना निकल जाए और स्लिप ना हो जाए। तो अब इन दोनों चीज़ों को हम डिटेल में देखते हैं। Banked कर्व होती क्या है, ये आप यहाँ से डेफिनेशन इसकी याद कर लेंगे। The curve in which vehicles banks or incline towards the inside of curve for safe turn is called banked curve. The angle at which the vehicle is inclined about its longitudinal axis with respect to its path is called bank angle. अच्छा, ये वाला जो एंगल है ना, ये वाला, ये मैं ब्लैक कलर में आपको बना बना के दिखाता हूँ। ये वाला एंगल, जितने एंगल पर हमने रोड को उठाया है एक साइड से, इसको बोलते हैं Banking एंगल या banked angle, angle of banking. तो अब इस टॉपिक में हमने जो एक्सप्लेनेशन करनी है उसमें एक रोड है लेवल रोड और दूसरी रोड है Banked कर्व, Banked कर्व या Banked रोड। इन दोनों को अलग अलग हमने डिस्कस करना है। सबसे पहले हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हम लेवल रोड की बात कर रहे हैं। लेवल रोड का मतलब ये है, जैसे मैं पहले आपको बता रहा हूँ कि रोड तो सर्कुलर ही है लेकिन वो दोनों तरफ से लेवल है। अब इसके ऊपर जो गाड़ी चलेगी, फ़र्ज़ करें ये गाड़ी है, गाड़ी ज़रा बुरी ही बन रही है आज, ये गाड़ी है, ये इसके व्हील्स हैं। अब ये गाड़ी जा रही है सर्कुलर ट्रैक पे, इसकी लीनियर वेलोसिटी इस तरफ है इस गाड़ी के रोड और टायर्स के दरमियान जो फ्रिक्शन है वो इसको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगी सर्कल में घूमने के लिए, क्योंकि इस वक्त ये सर्कुलर पाथ पे घूम रही है और वो सर्कुलर पाथ कुछ ऐसा है, ये है इस सर्कुलर पाथ का रेडियस और ये है इस सर्कुलर पाथ का सेंटर। अब आपने गौर से मेरी बात सुननी है। देखें, एक सिचुएशन तो ये है गाड़ी आगे की तरफ जा रही है, यानी रोड और टायर्स के दरमियान जो गाड़ी है उसका इंजन फोर्स लगा रहा है पीछे की तरफ, और एक फ्रिक्शन की फोर्स है जो गाड़ी को आगे की तरफ लेकर जा रही है, और बार बार गाड़ी की डायरेक्शन ऑफ मोशन को चेंज करना पड़ रहा है ताकि वो सर्कल में रहे। जब गाड़ी की डायरेक्शन ऑफ मोशन को आप चेंज कर रहे हैं, यानी गाड़ी को कर्व पाथ में घुमाने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक और भी फोर्स यहाँ पर एग्जिस्ट कर रही है, वो भी फ्रिक्शन की ही फोर्स है। वो जो है उसकी डायरेक्शन क्या होगी, ज़रा गौर से आपने देखना है, मेरी बात को गौर से सुनना है। देखें, आ, ये मैं ग्रीन कलर में कर देता हूँ। फ़र्ज़ करें ये है गाड़ी का बॉटम, ये चारों गाड़ी के टायर्स हैं जो गाड़ी को आगे भी ले जा रहे हैं और गाड़ी को टर्न करने में भी मदद दे रहे हैं, क्योंकि टायर और रोड के दरमियान जो फ्रिक्शन की फोर्स है वही सारा काम कर रही है। अब गाड़ी जब लेफ्ट साइड पे इस तरफ बार बार टर्न ले रही है तो गाड़ी के टायर्स और रोड के दरमियान इस डायरेक्शन में, ये जो मैंने लाइन लगाई है, इस तरफ भी एक इफेक्ट हो रहा है और ये भी फ्रिक्शनल इफेक्ट ही है। जब तक गाड़ी का टायर और रोड के दरमियान इस लाइन के अलोंग कोई मोशन नहीं होगी, हम इस केस को स्टैटिक केस ही कंसिडर करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं अगर इस लाइन के अलोंग गाड़ी के टायर और रोड के दरमियान मोशन हो गई तो इस बात का दूसरा मतलब ये है कि गाड़ी स्लिप हो गई है और गाड़ी सर्कल से बाहर निकल गई है। हम ये चाहते हैं कि गाड़ी सर्कल के अंदर ही रहे, तो इस लाइन के अलोंग गाड़ी के टायर और रोड्स के दरमियान एक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एग्जिस्ट कर रही है और वो फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है, क्योंकि इस लाइन के अलोंग गाड़ी के टायर और रोड के दरमियान कोई रिलेटिव मोशन नहीं है। और मज़े की बात यह है कि यही फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है जो गाड़ी को सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है और इसकी डायरेक्शन है towards the centre of circle. इसी फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन की वजह से गाड़ी सर्कुलर पाथ पे घूम रही है। अगर ये फोर्स एग्जिस्ट ना कर रही हो या इस फोर्स की वैल्यू रिक्वायर्ड वैल्यू से कम हो तो गाड़ी स्लिप कर जाएगी और सर्कल से बाहर निकल जाएगी।
अब कौन-कौन सी चीज़ें हैं या कौन-कौन सी फोर्सेस हैं जिनको कंसिडर करना पड़ेगा? सबसे बड़ी फोर्स यही है centripetal, sorry, force of static friction. अब फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन जो है ये हमें क्या प्रोवाइड कर रही है? Centripetal force. अच्छा, अगर आप कहते हैं तो मैं अलग से इसकी डेरिवेशन कर देता हूं ताकि आपके लिए समझने में आसानी हो। देखें, यही फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है जो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है, M V square divided by R. ये M V square divided by R क्या है? ये सेंट्रीपिटल फोर्स है। फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन का फार्मूला हमने पढ़ा था म्यू एस, यानी force coefficient of static friction multiplied by normal reaction force. अब आप इमेजिन करें कि गाड़ी जो है वो रोड के ऊपर है। अगर मैं आपको बता सकूं, गौर से आपने मेरी बात सुननी है, आप इसी ओरिएंटेशन में गाड़ी को ऊपर से ऑब्जर्व कर रहे हैं, यानी आसमान से टॉप व्यू ले रहे हैं, तो गाड़ी का वेट किस तरफ लगेगा? वर्टिकली डाउनवर्ड। ये जो मैंने क्रॉस जाहिर किया है, हम जानते हैं क्रॉस जो है ये इनटू द पेपर को जाहिर करता है और dot out of the paper को जाहिर करता है। और इसी सरफेस के का जो नॉर्मल रिएक्शन है, यानी रोड का नॉर्मल रिएक्शन किस तरफ होगा? ऊपर की तरफ, जिसको मैंने डॉट से जाहिर किया। और यहाँ आप गौर से ये बात समझ सकते हैं कि वेट और नॉर्मल रिएक्शन फोर्स एक दूसरे के ऑपोजिट है और यही एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, या आप कह सकते हैं normal reaction force in this diagram is equal to weight, यानी एन की जगह हम एम जी पुट कर सकते हैं। इस तरह से आपके पास आ गया mu S M G is equal to M V square divided by R. Mass mass से कैंसिल हो गया। वेलोसिटी का रिलेशन अगर मैं बनाना चाहूँ तो मेरे पास आएगा म्यू एस जी आर और बाद में सारे का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो वेलोसिटी आपके पास आ जाएगी mu S into G R का स्क्वायर रूट। इसका मतलब ये हुआ कि अगर गाड़ी को इतनी ज़्यादा से ज़्यादा इतनी tangential velocity से चलाया जाएगा तो वो उस ट्रैक के ऊपर ही रहेगी, अदरवाइज वो ट्रैक से स्लिप होकर सर्कल से बाहर चली जाएगी। अब ये वेलोसिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे? उस रोड के सरफेस और और टायर के आ, का जो सरफेस है उन दोनों की रिलेटिविटी के लिहाज से या उन दोनों के कंबाइंड इफेक्ट को देखते हुए या उस रोड के सरफेस की रफनेस को देखते हुए हम कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू जान सकते हैं। ये एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है और म्यू एस की वैल्यू हमें पता होगी, जी 9.8 हम जानते हैं, आर जो है ये उस सर्कुलर ट्रैक का रेडियस है ये, अब ये सारी वैल्यूज़ पुट करके हम गाड़ी की tangential velocity निकाल सकते हैं कि ये गाड़ी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी वेलोसिटी से इस ट्रैक पर चलेगी तो वो स्लिप नहीं होगी। अगर इससे ज़्यादा वेलोसिटी से चलना शुरू कर देगी तो ज़ाहिर बात है वो स्लिप हो जाएगी और ट्रैक से बाहर चली जाएगी। अब ये तो है लेवल सरफेस की बात, लेकिन अगर हम लेवल सरफेस की बात, अगर फ़र्ज़ करें किसी ऐसी जगह की हम बात कर रहे हैं जहां बारिश बहुत ज़्यादा होती है, जहां रोड स्लिपरी रहता है, जहां कुछ इस तरह की कंडीशंस हैं कि रोड और गाड़ी के टायर के दरमियान जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है वो उतनी नहीं बन पाती जितनी हमें चाहिए, तो फिर हम एक दूसरा रास्ता इख्तियार करते हैं। और वो दूसरा रास्ता क्या है कि हम रोड को बनाते हुए उसे लेवल बनाने की बजाय उसे कर्व एक साइड से बेंड कर देते हैं, यानी बैंक कर देते हैं, जो मैंने आपको शुरू में बताया। अब ये सारी बातें जो हम लेवल रोड के लिए कर रहे थे, अब हम वो बैंक कर्व के लिए करेंगे। यहाँ पर एक डायग्राम बनी आपको नज़र आ रही है, अगर आप इस डायग्राम को समझ सकें, ये काफ़ी अच्छी डायग्राम है। यानी गाड़ी जो है वो टेढ़ी रोड के ऊपर चल रही है। मैंने नेट से एक डायग्राम जो है, एक इमेज डाउनलोड करने की कोशिश की थी, ये थोड़ा ब्लर आया है। ये आप गौर करें, ये जो गाड़ी है ये banked कर्व के ऊपर चल रही है, यानी ऐसी कर्व जो सर्कुलर ट्रैक के अंदर वाली साइड से ये रोड नीचे है और बाहर वाली साइड से ये रोड ऊंचा है, यानी थोड़ा सा बैंक है। और ये जो banking एंगल है इसको इसने बीटा से जाहिर किया है, हमने अपनी डायग्राम में इसको थीटा से जाहिर किया हुआ है। ठीक है, अब आ जाएं अपनी बुक वाली डायग्राम के ऊपर। बड़ी आसान है, मैं आपको इसके ऊपर ही समझा देता हूँ। देखें, गाड़ी जो है वो रोड के ऊपर चल रही है। अब अगर रोड के सरफेस के लिहाज से, ये रोड का सरफेस है, इसके लिहाज से जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है वो 90 के एंगल पे मैंने आपको पहले भी बताया था हमेशा लगती है, वो हम बना देंगे ये, ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है। और इस रोड का ज़मीन के लेवल के साथ जो banking एंगल है वो है फ़र्ज़ करें थीटा। ठीक हो गया। अब अगर आप गौर करें, ये हम पहले से जानते हैं जो एंगल दो लाइंस के दरमियान होता है वही उनके परपेंडिकुलर्स के दरमियान होता है। तो देखें, एक लाइन है ये वाली, एक लाइन है ये वाली, इन दोनों के दरमियान एंगल क्या है, थीटा। अब इस लाइन का परपेंडिकुलर ये है जो यहाँ पे सीधा एक्सटेंड की गई है, और इस रोड का परपेंडिकुलर नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है। इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों के दरमियान जो एंगल है वो भी थीटा ही होगा। आपको समझ आ गई है। अब मैं ये फजूल जो लाइनें हैं इनको मैं मिटा देता हूँ ताकि डायग्राम में रश ना रहे और आसानी से समझ आ जाए सारी बातों की।
ओके जी, ऑलराइट, ये है हमारे पास। अब मैं डायग्राम को एक नज़र फिर एक्सप्लेन करता हूँ। देखें, गाड़ी का वेट जो है वो वर्टिकली डाउनवर्ड लग रहा है, एम जी। गाड़ी जिस रोड के ऊपर चल रही है उस रोड का गाड़ी के ऊपर जो नॉर्मल रिएक्शन है वो इस डायरेक्शन में है, और नॉर्मल रिएक्शन इस एम जी वाली लाइन के साथ जो एंगल बना रहा है वो थीटा है। ये वही एंगल है जितने एंगल पे हमने रोड को बैंक किया हुआ है। अगर आप गौर करें तो हम नॉर्मल रिएक्शन फोर्स के दो कंपोनेंट्स बना सकते हैं। आपने गौर से देखना है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स के हेड से सीधा परपेंडिकुलर ड्रॉ किया उस लाइन पर जिस लाइन के साथ एंगल थीटा बन रहा है। नॉर्मल रिएक्शन फोर्स की टेल से लेके इस पॉइंट तक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स का एक कंपोनेंट आ गया। हम जानते हैं थीटा वाली साइड पे जो कंपोनेंट होता है वो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है, और थीटा के सामने ये वाला जो कंपोनेंट है ये वर्टिकल कंपोनेंट होगा। वर्टिकल कंपोनेंट के साथ साइन थीटा आता है। अब चूंकि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स इस पॉइंट पे लग रही है तो एन कॉस थीटा भी इसी पॉइंट पे लगेगा और एन साइन थीटा भी इसी पॉइंट पे अंदर की तरफ लगेगा। Now this is N sine theta, ठीक है। अब आप गौर से एक बात देखें, टोटल आपके पास इस वक्त डायग्राम में तीन फोर्सेस हैं जो नज़र आ रही हैं। एक vertically upward N cos theta, एक वेट वर्टिकली डाउनवर्ड और एक N sine theta. N sine theta की जो डायरेक्शन है ये आप गौर से देखें किस तरफ है। अगर आप इमेजिन कर पाएँ इस पूरे ट्रैक का, अगर मैं सर्कल बनाऊं इस पूरे ट्रैक का, तो ये कुछ ऐसा सर्कल है, ये ट्रैक है पूरा। आप गौर कीजिए कि इस पूरे ट्रैक का ये तकरीबन सेंटर है सर्कल, ओके फ़र्ज़ करें ये सेंटर है, तो ये जो एन साइन थीटा है इसकी डायरेक्शन सेंटर की तरफ बनेगी तकरीबन। कहने का मतलब ये है कि गाड़ी को सर्कल में घुमाने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स रिक्वायर्ड है वो सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से मिल रही है? एन साइन थीटा से मिल रही है। और एन कॉस थीटा क्या कर रहा है? ये वेट को बैलेंस कर रहा है। तो ये हमारा डायग्राम का निचोड़ है, ठीक है। अब मैं ये मैथमेटिकल स्टेप्स भी कर देता हूँ, इसको मैं मिटा देता हूँ ओके, अब गौर से देखें, एन साइन थीटा मैंने आपको बताया था ये सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है, तो एन साइन थीटा को हमने सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल कर दिया। एन कॉस थीटा जो है ये वेट को बैलेंस कर रहा है, ये भी हमने लिख दिया। बाद में इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दें, एन साइन थीटा वाली को ऊपर लिखें और एन कॉस थीटा वाली को नीचे लिखें। किस तरह से, ये देखें, एन साइन थीटा और एन कॉस थीटा ये नीचे आ गया। ऊपर वाली इक्वेशन की राइट हैंड साइड क्या थी, M V square divided by R. नीचे वाली इक्वेशन की राइट हैंड साइड क्या थी, एम जी। मैस मैस से कैंसिल हो गया, यहाँ से एन एन से कैंसिल हो गया, साइन ओवर कॉस जो है ये टेन थीटा होता है। राइट हैंड साइड पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास बन जाएगा V square divided by R G. यहाँ से हम दो फार्मूले बना सकते हैं, एक एंगल ऑफ Banking का ये, और दूसरा फार्मूला tangential velocity का। ये आपके पास दो फार्मूले आ गए। अगर आप ऊपर वाला एंगल, एंगल वाला जो फार्मूला है इसको देखें तो इसके लिए मैं आपको एक सिचुएशन बताता हूँ। फ़र्ज़ करें हम जानते हैं कि एक रोड है या एक इलाका है जिसकी रोड हमने बनानी है, और हम जानते हैं कि यहाँ पे गाड़ियों की जो स्पीड है वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़र्ज़ करें हंड्रेड किलोमीटर पर आवर होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती, या फ़र्ज़ करें एटी किलोमीटर पर आवर होती है। तो हम क्या करेंगे, रोड को कंस्ट्रक्ट करने से पहले इस फार्मूला में v की वैल्यू पुट करेंगे g और r, यानी जितना रेडियस वाला सर्कुलर पाथ हम बना सकते हैं, ये सारी वैल्यूज पुट करके हम एंगल ऑफ Banking निकाल लेंगे, यानी रोड को हमने कितने एंगल पर बेंड करना है। उसके बाद हम रोड को बना लेंगे और वहाँ एक बोर्ड लगा देंगे कि इस रोड के ऊपर इस स्पीड से ज़्यादा स्पीड वाली गाड़ियाँ ना चलें। अगर ज़्यादा स्पीड वाली गाड़ियाँ चलेंगी तो फिर ये रोड उनको सपोर्ट नहीं करेगा और वो सर्कुलर पाथ से बाहर निकल जाएंगी और स्लिप होकर किसी एक्सीडेंट का ख़तरा हो सकता है। इसी तरह अगर आप ये सेकंड फार्मूला देखें तो ये जो सेकंड फार्मूला है ये हमें रिक्वायर्ड tangential velocity बताएगा, यानी रोड पहले से बना हुआ है, थीटा मौजूद है पहले से, आर पहले से मौजूद है, जी की जगह 9.8, तो फिर हम बने बनाए रोड के ऊपर मैक्सिमम tangential velocity ये वाली फाइंड कर सकते हैं। यानी एक रोड बना हुआ है और आपने ये हिसाब लगाना है कि उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कितनी स्पीड में गाड़ी गुजर सकती है, तो फिर आप इस फार्मूला को यूज़ कर लेंगे। ठीक हो गया। तो ये था जी आपका Banking of Road वाला टॉपिक सारा का सारा। मैं आपको एक नज़र इसके कैलकुलेशन वाले जो पोर्शंस हैं वो दिखा देता हूँ। ये मैंने कैलकुलेशन की थी लेवल रोड के लिए, ये सारी थ्योरी लिखी हुई है।
और ये शुरू में हम इंट्रोडक्शन ले रहे थे कि लेवल रोड और Banked कर्व का क्या फ़र्क है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। ठीक हो गया जी। तो ये था आपका आज का लेक्चर। नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।